Hello everyone, I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं एक छोटे से मैसेज के साथ एंड उसको हम इम्प्लीमेंट करेंगे हमारी करंट सिचुएशन में। तो देखो, हमारे पास दो सिचुएशंस हैं। कुछ लोग तो भाई अपने एनवायरनमेंट की वजह से चेंज हो जाते हैं एंड कुछ लोग अपने एनवायरनमेंट को बदल देते हैं जो उनके लिए एक प्रेरणा बन जाती है। इसको भी समझते हैं। देखो, जब भी हम कोई पढ़ाई कर रहे हैं, हमारे दोस्त हो गए, क्लासमेट्स हो गए, तो अलग अलग विचार आते हैं सभी के पास। कोई कहता है कि भाई इस डेट को एग्जाम बुक कर दो, प्रेडिक्शन के बारे में या कुछ भी है ना, इधर उधर की बातें। तो उससे आपका माइंडसेट, आपके थॉट्स काफ़ी चेंज होने लगते हैं एंड आपके डिसीजन चेंज होते रहते हैं कि कब मैं एग्ज़ाम बुक करूँ। पर दूसरी साइड कुछ ऐसे लोग होंगे जिनको आसपास के एनवायरनमेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो अपनी मेहनत करेंगे एंड बाकियों के लिए एक एग्जाम्पल बनेंगे। बट वहाँ पे क्या होता है, कुछ लोग तो उस एग्जाम्पल को फॉलो करेंगे बट कुछ लोग कहेंगे वो तो लकी था। तो अभी आपको ये ध्यान में रखना है कि जो भी आपका एनवायरनमेंट है, किसी भी सिचुएशन में आप पढ़ाई कर रहे हो, मेक श्योर करना कि वो आपको अफेक्ट ना करे, क्योंकि वो भी एक पॉइंट बनता है कि हम इस एग्ज़ाम को क्रैक नहीं कर पा रहे। तो मैंने सोचा कि वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी चीज़ को हाईलाइट कर लेते हैं। एंड गाइस, आप हमारा दूसरा चैनल भी जरूर चेक करना, वहाँ पे आपको कनाडा के रिलेटेड काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलेगी एंड मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। सो अभी हम देखते हैं कि अगर हमें कोई डिफरेंट टॉपिक आता है एग्जाम में तो उस सिचुएशन में क्या करना है। तो एक चीज़ आपको मैं क्लियर कर दूं, जो एग्जामिनर होता है उसने आपकी स्किल्स चेक करनी होती है, ना कि ये चेक करना होता है कि आपके पास किसी एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट की कितनी नॉलेज है या कितना का ज़्यादा आप उसमें एक्सपर्ट हो। सपोज करो साइंस का कोई टॉपिक है, ऐसा नहीं है कि आपको सभी न्यूटन्स के लॉ बताने पड़ेंगे। वो आपकी बेसिकली स्किल्स चेक करना चाहता है कि ग्रामर कैसी है, सेंटेंस फॉर्मेशन कैसी है, अलग अलग सिचुएशंस में आप उसको डिस्क्राइब कर पा रहे हो या नहीं। नॉलेज थोड़ी बहुत ही चाहिए होती है हमें एक आंसर बनाने के लिए, ऐसा नहीं है कि आपको एक्सपर्ट होना पड़ेगा। ये चीज़ हमेशा ध्यान में रखना। तो आपको थंबनेल के ऊपर एक फॉर्मूला आपने रीड करा होगा। बेसिकली वो है, पहले आपने इंट्रोडक्शन देनी है, टॉपिक को पैराफ्रेज करना है, जो cue card के क्वेश्चंस है उनमें कुछ आपने एक दो चीज़ें ऐड कर देनी है, एक एग्जाम्पल एंड एक कंक्लूजन। ये फॉर्मूला तब ही वैलिड है जब भाई एग्जामिनर आपसे पूरा क्वेश्चन सुने, पूरा cue card आपसे सुने। अगर नहीं, हो सकता है कि सिर्फ आप क्वेश्चंस तक ही रुको, उसके बाद एग्जामिनर आपसे ना ही सुने, बट that's fine. जरूरी नहीं होता कि हमारा स्कोर तब ही आता है जब एग्जामिनर हमसे पूरा cue card सुनता है। जैसे कि एक cue card है, आपने ये मानकर चलना है कि आपने पहले ये प्रिपेयर नहीं करा। Describe a memorable holiday you had. सिर्फ आप ये सोचो कि आपने पहले कभी प्रिपेयर नहीं करा। तो इसमें सबसे जो मेन चीज़ हाईलाइट क्या हो रही है कि हमें पास्ट में थोड़ा सा जाना पड़ेगा, उसके रिलेटेड हमें अपनी स्ट्रक्चर बनानी पड़ेगी सेंटेंसेस की। एंड दूसरा, स्टार्टिंग में क्या शब्द यूज़ हुआ है, डिस्क्राइब। डिस्क्राइब मतलब अगर किसी चीज़ को डिस्क्राइब करना है, कैसे अच्छा कर सकते हैं उसको, उसके रिलेटेड थोड़ी सी इंट्रो अच्छी बनाएं, एक एग्जाम्पल ऐड कर दें, तो उसकी जो एक्सप्लेनेशन है वो अच्छी हो जाएगी।
इसमें हॉलीडे की बात हुई है। ज़्यादातर लोग क्या करते हैं हॉलीडेज़ के ऊपर, जो हम अगर देखें कि कॉमन सेंस क्या है, जो डेली लाइफ में हम क्या करते हैं, वेकेशन के लिए चले जाते हैं, इधर उधर घूमने चले जाते हैं, तो ट्रैवलिंग हम कह सकते हैं। तो इसकी इंट्रोडक्शन क्या बन सकती है, अभी ये आपने प्रैक्टिस करनी है। इन चीज़ों की भी आपको प्रैक्टिस करनी पड़ती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपने वीडियो देखी एकदम से आपको सभी क्वेश्चंस में आइडियाज़ आने लगेंगे। हर एक टॉपिक के ऊपर आपने ये फार्मूला अप्लाई करना है। तो आप कह सकते हो I have always had a deep passion for travelling, specially during holidays. तो हमने इंट्रोडक्शन में क्लियर कर दिया कि भाई मैं ट्रैवलिंग के रिलेटेड बहुत ज़्यादा पैशनेट हूँ, स्पेशली तब जब हॉलीडेज़ हों। तो हमने इसकी इंट्रोडक्शन तो दे दी। अभी जो क्वेश्चन है उसको पैराफ्रेज करना है। अगर आपने अभी तक ये नहीं सीखा कि टॉपिक को, किसी स्टेटमेंट को कैसे पैराफ्रेज करना है, तो अपनी प्रिपरेशन में इसको जरूर ऐड करो। तो इसकी हम पैराफ्रेजिंग कैसे कर सकते हैं, देखो तो हाँ, उन्होंने हमको सोचने के लिए मजबूर करा है कि भाई कोई ऐसी चीज़ के बारे में सोचो। तो अगर हम इसी से स्टार्ट कर दें कि अगर मैं सोचने की कोशिश करूं या जब भी मेरे मन में इस चीज़ का ख्याल आता है तो ये चीज़ भाई मैं डेफिनेटली मेंशन करूंगा। When it comes to memorable holidays, there is one particular trip that stands out in my mind. देखो कितनी अच्छी स्ट्रक्चर है, इसको अभी नोट करो कि जब भी मैं सोचने के बारे में सोचता हूँ या जब भी इसके बारे में जिक्र करने की बात आती है तो भाई एक चीज़ मेरे माइंड में जो आती है वो ये है। उसके बाद जो भी आपकी हॉलीडे है उसके बारे में आप बता सकते हो। तो इस तरीके से आपने पैराफ्रेज करना होता है। यहीं तक ही एग्जामिनर गेस कर लेगा कि आपकी स्किल्स कैसी हैं। एंड उसके बाद आपको कहानी तो बनानी पड़ेगी। अभी तक आपने इतने टॉपिक्स प्रिपेयर कर रखे हैं, इतना तो आप में कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि आप कोई ना कोई कहानी बना दो। बाद में आपने क्या करना है, जो क्वेश्चंस दिए हैं उनमें आप कुछ ऐसी स्ट्रक्चर्स को यूज़ कर सकते हो, जैसे कि अगर उसमें खर्चे की बात हुई है, as far as the expenses are concerned, अगर उसमें आपको ऐसा क्वेश्चन पूछा है कोई ऐसी मोमेंट बताओ जो आपके लिए स्पेशल हो, तो वहां पे आप कंडीशनल सेंटेंस का यूज कर सकते हो। If I had to choose the most unforgettable moment of, उसके बाद जो भी आपने एक्सप्लेन करना है। तो आपके पास कुछ इस तरीके की स्ट्रक्चर्स आ गई तो एग्जामिनर सोचेगा कि भाई इसको लिंकिंग वर्ड्स यूज करने आते हैं, इसके तो मार्क्स बनते हैं। अगर एग्जाम्पल ऐड करनी है फॉर इंस्टेंस बोल सकते हो। एंड सबसे लास्ट में हमने cue card को फिनिश करना है, वहां पे आप कह सकते हो लास्टली I would say, अगर एग्जामिनर आपको मौका देता है पूरा cue card को एक्सप्लेन करने का। तो हमने इतना तो सीख लिया कि इंट्रोडक्शन तो हमने देनी है, उसके बाद टॉपिक को पैराफ्रेज करना है, फिर जो क्वेश्चंस हैं उसके लिए हमने ये स्ट्रक्चर्स यूज करनी है। आपने सुना होगा कि एक तीर से दो निशाने, killing two birds with one stone. इस वीडियो में आपने ये भी सीख लिया कि cue card की स्ट्रक्चर क्या होती है, एंड उसी स्ट्रक्चर को यूज करके आपने ये भी सीख लिया कि अगर कोई डिफरेंट cue card आता है जिसकी हमने प्रिपरेशन नहीं करी, उसमें अपनी स्किल्स को कैसे यूज करें। तो इस प्रकार से आप यूज कर सकते हो। अभी आपने सोचना है कि क्या हॉलीडे हो सकती है। आप खुद सोच कर देखो, आप कहो कि भाई ऐसा करके एक दो दिन डे ऑफ था तो हमने प्लान बनाया कि हम भाई इस दिन को इस जगह पे जाएंगे। क्या हो सकता है? सपोज करो कोई स्पेशल दिन है, वहाँ पे कोई फेस्टिवल हो रहा है किसी जगह पे, उसी दिन को हो रहा है, तो वो आपके लिए एक यादगार चीज़ बन जाएगी। तो उसी के बारे में बता दो, इतनी तो आपको इंग्लिश आती है ना भाई। तो अभी आपने क्या करना है, comment section में इसके रिलेटेड आपने cue card complete करना है जो पेंडिंग है, एंड वीडियो को लाइक भी करना है एंड अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना है ताकि सभी को पता चल सके कि किस प्रकार से हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसको ज़रूर लाइक करना एंड कोई भी क्वेश्चन आप नीचे comment section में पूछ सकते हो। एंड बाकी मैंने और भी बहुत वीडियोस अपलोड करी हैं, तो प्लीज़ आप playlist में ज़रूर जाना है, चेक करना। सो thank you आप सभी का, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।